जी नाज़रीन, खुदा उनका शुक्र हो और मसीह में आपकी सलामती हो। जैसा कि आप जानते हैं कि हम प्रोग्राम Yasu sang sawera में कुछ ख़ास टॉपिक्स को लेकर चलते हैं और आज के दिन हमारा टॉपिक होता है बाइबल और हम, और इस टॉपिक में हम छोटी-छोटी बातों पर गौर करते हैं। नाज़रीन, दुनिया में लेना देना बना हुआ है, लेकिन हमारे बुज़ुर्ग, ख़ास तौर पे मैं अपने अब्बा जी की बात करूँगी कि वो हमेशा हमें समझाया करते थे कि देपो की बण्यो, लेपो की ना बण्यो, यानी देने वाला बनना, लेने वाला ना बनना। बात छोटी सी है लेकिन बात बहुत गहरी है। आज हम गौर करेंगे कि कलाम हमें क्या सिखाता है, बाइबल हमें इस हवाले से क्या सिखाती है कि हमें किस तरह के इंसान होना चाहिए। अगर हम आज के दौर में इर्द गिर्द नज़र दौड़ाएं तो बहुत सारी मिनिस्ट्रीज़ हैं, बहुत सारी हमारी खिदमात हैं जिनके लिए हमें कुछ हदियाजात मिलते हैं। या फिर हम छोटे पैमाने पे देखें तो हमारे बहुत सारे जानने वाले हों या जिनके मतहत हम काम कर रहे हैं या कुछ भी किसी भी ताल्लुक से हम इस टॉपिक को देख सकते हैं। हमारे साथ जनाब डॉक्टर बिशप इमैनुअल आफ्ताब साहब मौजूद हैं और हम उन्हें खुश आमदीद कहते हैं। आइए मैं आपका तारुफ़ करवाती हूँ, मिलवाती हूँ, क्योंकि मुझे पता है कि आप इंतज़ार में होते हैं कि कब हम किसी भी टॉपिक पे बात करें तो आप हमारे साथ शामिल हों। मुझे यकीन है कि आप हमारे साथ हैं। जी बिशप साहब, बहुत शुक्रिया पहले तो आपकी आमद के लिए और इस सारी खिदमत के लिए जो आप सरंजाम देते हैं।
आपका भी शुक्रिया कि आप मुझे हमेशा याद रखते हैं कि आपके प्लेटफॉर्म से खुदावंद का कलाम शेयर करूं और दोस्तों को बता सकूं कि बाइबल की हकीकत क्या है।
हाँ जी, बिल्कुल बिल्कुल खुदा का।
तो आज आपने ख़ास कौन सा टॉपिक चुना है जिस पर हम बात कर सकें?
हाँ जी, जैसे कि मैं बयान कर रही थी कि देना और लेना एक ज़रूरत भी है और एक तरीक़ेकार भी है, हमारी ज़िंदगी का एक रस्म भी है, ये चलता रहता है। लेकिन कलाम इस बारे में हमें क्या सिखाता है, इस टॉपिक को लेकर आज हम बात करेंगे और कलाम से सीखेंगे। लेकिन इससे पहले कि हम इस पर कोई बात करें, मैं चाहूँगी आप दुआ करें ताकि खुदावंद हमारी रहनुमाई करे।
ठीक है, आइए आइए हम अपने सरों को खुदावंद के हजूर झुकाएं और दुआ करें।
आसमानी बाप यसु मसीह नासरी के नाम में हम तेरा शुक्र करते हैं कि तूने हमें ये दिन दिया कि हम तेरे कदमों में आएँ और तेरा नाम लेकर दिन का आगाज़ करें। और जितने बहन भाई, जितने तेरे प्यार करने वाले हैं, जो इस बात की ख्वाहिश रखते हैं कि तेरा कलाम उनकी रहनुमाई करता रहे, जैसे तेरा बंदा दाऊद कहता है कि तेरा कलाम मेरे कदमों के लिए चिराग है। बख्श दे कि तेरे कलाम की रोशनी हमें हर तरह की तारीकी से बचाए रखे। बीटीएल के इस प्लेटफॉर्म के लिए तेरा शुक्र करते हैं। BTL TV को बड़ी बरकत दे ताकि इसके वसीला से जो कलाम लोगों तक पहुंचता है वो सौ गुना फलदार हो। यसु मसीह नासरी के नाम से आमीन।
आमीन, आमीन।
जी,
जी।
कि आज आप इस बात को लोगों के साथ शेयर करना चाह रही हैं कि देना जो है लेने से ज़्यादा बेहतर है।
जी।
असल में ये एक भेद है।
हम्म।
कुछ बाइबल की तालीम है जो सिर्फ ईमानदारों के लिए है, कुछ है यूनिवर्सल फार्मूला।
हम्म।
शायद हम आने वाले दिनों में इस बात का भी आगे सिलसिला जारी रखें, क्योंकि जो यूनिवर्सल फार्मूलाज हैं उसमें ना तो मसीही हैं, ना हिंदू हैं, ना सिख हैं, ना यहूदी हैं। ये एक आलमगीर है और उसमें ये बात है, दिया करो तुम्हें भी दिया जाएगा, और इसमें जो पहल करता है वो खुदा करता है।
ताकि तुम्हें भी दिया जाए। बिल्कुल। हम्म।
खुदा ने यहूदियों को कहा कि मेरे घर में कोई खाली हाथ ना आए,
हम्म।
क्योंकि मसीह ने इस बात को डिफाइन किया है कि दिया करो तुम्हें भी दिया जाएगा।
हम्म। ताकि तुम्हें दिया जाएगा। हम्म।
और ये एक इतना खूबसूरत अमल है कि कोई भी शख्स है, हम अपनी बेटियों के तल्लुक से देखें, हम अपने रिश्तेदारों के तल्लुक से देखें, अपने बच्चों के तल्लुक से देखें, अगर वो किसी वक्त बाप कहता है कि हाँ भाई तेरे पास क्या है, तो बेटे के पास जो वही लड़के की बात है, जो यस्सु लड़का था एक, उस भीड़ में जब शागिर्दों ने देखा कि इसको इनको भूख लगी है, तो लिखा है कि उनको उस पर तरस आया और उन उन्होंने चाहा कि उनको कुछ खाना दिया जाए।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो वो जो लड़का था उसका नाम था यस्सु, उसकी टांगें ख़राब थी और यस्सु नासरी ने उसकी टांगें ठीक की थी।
हम्म।
और उसकी माँ ने कहा कि तू अब यस्सु के साथ साथ ही रहना।
तो जब रोटी देख रहे थे कि कहाँ से लेके आए और कहाँ से इतनी रोटियाँ आएंगी और कितने दिनार होंगे, तो उस बच्चे के पास जो था पांच रोटियां और दो मछलियां, उसी ने एकदम से अपने निजात देने वाले को, जिसने उसको बीमारी से निजात दी, उसको ऑफर कर दिया। और जब साउल अपने बाप के गधों को ढूंढ रहा था तो उसके पास कुछ नहीं था कि क्या करे, किससे पूछे। अचानक उसको ख्याल आया कि क्यों ना हो कि वो सैमुअल के पास जाए, लेकिन फ़ौरन उसने अपने नौकर से या अपने साथी से कहा कि हमारे पास क्या है जो उसको दें।
हम्म।
और उसने कहा ये मेरे पास थोड़ा सा ये मशका मस्काल है, ये चांदी है, ये समझ लो चेन है या ब्रेसलेट है या कुछ भी आप समझ सकते हैं।
हम्म।
तो वो सैमुअल को दिया तो उसके मुतबादल क्या मिला?
हम्म।
बादशाही।
सही।
जब हम अपने बच्चों से कुछ कहते भी नहीं लेकिन वो कुछ देते हैं तो हम उन पे भरोसा करना शुरू कर देते हैं।
शुरू कर देते, बिल्कुल।
ये एक आलमगीर खुदाई कानून है, दिया करो तुम्हें भी दिया जाएगा।
हम्म।
लेकिन मेरे, क्योंकि मैं एक मशरकी शख्स हूँ और मेरा तल्लुक पाको हिंद से है, तो पाको हिंद के तल्लुक से इस बात का है कि वहाँ पर सबसे पहले फ़ारसी हुकूमत थी, फिर उसके बाद जब गोरों की हुकूमत आई तो वो वो जो हमेशा कहते हैं कि दे दो कोई बात नहीं, हम इनमें रह रहे हैं अभी, हमें पता है कि ये देने वाले हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
वो आदत वो लाशऊरी तौर पर हमारे सीड में चली गई है
हम्म।
कि आज भी मसाजिद में, चर्चेज में, मंदिरों में, गुरुद्वारों में, हर बात में इस बात का बराबर जिक्र होता है, हमें दो, हमें दो। आप देखें यहाँ पे चर्चेज में ऐसा नहीं है, जो एक फिक्स है चंदा वो देना है, जो टेन परसेंट है दाई किया वो देनी है, इसके अलावा कोई डंडोरी कोई डंडोरा नहीं पीटता रहता।
हम्म। हम्म।
असल में यही वजह है कि बंदा कोई इस वक्त दुनिया में गरीब नहीं और कोई बंदा अमीर नहीं।
अच्छा, वो कैसे?
हर शख्स का दिल गरीब होता है।
हम्म।
अगर दिल गरीब है तो वो गरीब है, और अगर दिल अमीर है तो कोई गरीब नहीं है।
हम्म
अगर किसी के पास, मसीह खुदावंद ने जिस तरह कहा दिया करो, अगर किसी के पास कुछ है तो एक आपने अपने बच्चों में देखा होगा कि कोई बच्चे हैं जो थोड़े को साथ दूसरों के डिवाइड करते हैं, बांट खाते हैं, और कुछ हैं जिनके पास वो कहते हैं मेरी प्लेट में ज़्यादा डाल दो, हालांकि वो खा नहीं सकेगा, जिसको पंजाबी में कहते हैं नदीदा, वो आंखों से भूखा है, पेट से भरा है।
हम्म कुछ नहीं कहते। हम्म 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 सही।
तो इस वजह से ये जो पाको हिंद के लोग हैं, इसी सबब से वो गरीब हैं, क्योंकि उनके दिल गरीब हैं। अब रही बात बाइबल में लिखा है, मुबारक है वो जो दिल के गरीब हैं। जो दिल के गरीब हैं उसका मतलब है ये अपने अंदर हमेशा किसी की चाहत रखनी। तो इन बातों को हमें हमेशा
सॉरी, दोबारा से
कि जो दिल के गरीब हैं उनको हमेशा चाहत होती है दूसरों की, उदास होते हैं।
हाँ हाँ ओके,
ये ये छोटी सी आप इसको कभी सोचें कि आप कहीं जाती हैं किसी मीटिंग पे, या आपके हस्बैंड कहीं जाते हैं, आप दोनों मियाँ बीवी कहीं जाते हैं, तो आपके बच्चे या कोई भी आपको मिलता है और कहता है कि मैं तो आपसे उदास था या हम आपसे उदास थे, तो आप दोनों मियाँ बीवी एक फ़र्क तरह की शाइनिंग फील करते हैं कि अच्छा ये हमसे उदास हैं, या बच्चा कोई आए भाग के, ओ मामा जी या पापा जी मैं तो आपसे उदास था।
बिल्कुल, हम्म हम्म
उस वक़्त की फीलिंग आप उसको नाप नहीं सकते, क्योंकि वो है आपके रूह टच की, दिल की। ये है दिल की बात, जिसको सादे लफ्ज़ों में कहते हैं कि दिल के गरीब का मतलब है दिल भूखा है, दिल मांगता है। तो इसके बारे में कहा गया है दिया करो, अपनी जगह बनाओ।
अच्छा, ये ये जो देना है इसमें कोई आस छुपी भी है, क्योंकि साथ में वादा भी है, दिया करो तुम्हें दिया जाएगा। फिर ये भी कलाम कहता है कि तुम जो दोगे उसका दस गुना तुम्हें वापस मिलेगा। तो क्या उस आस को जहन में रख के देना चाहिए? देना कैसे चाहिए, इसको भी थोड़ा क्लियर करें आप।
असल में दस गुना की बात नहीं है
सौ गुना, दस गुना, मतलब बहुत मिले।
या दस गुना की बात नहीं है, बात है कि जब किसी का आप किसी को कुछ देते हैं, वो आपको कुछ देता है, असल में उसने दिल दे दिया आपको।
हम्म
इसको अगर बच्चा आपको कहता है कि मामा जी उसके पास एक टॉफ़ी है, और वो कहता है कि आपने उसको टॉफ़ी दी है, तो वो पूछता है कि मामा आपके पास है कि नहीं, तो आप कहती हैं कि नहीं कोई बात नहीं आप खा लो। वो आधी तोड़ के आपको देता है, तो उसने क्या दिया है आपको? टॉफ़ी नहीं दी,
और टॉफी नहीं दी, सही बात है, क्या बात है।
ये टॉफ़ी नहीं दी।
हाँ, उसने दिल दे दिया अपना,
तो ये असल में जो खुदा ने कहा है, हाँ जो खुदा ने कहा है वो ये है कि दो, दिया करो तुम्हें भी दिया जाएगा।
प्यार दे दिया अपना।
इसका मतलब ये नहीं कि दिया करो तुमने किसी को दस यूरो दे दिए या सौ दे दिया या हजार दे दिया तो आपको वो दो हजार दे देगा, नहीं, तुम्हें भी दिया जाएगा। क्या? वो स्पेस दे दी जाएगी, एहसास दे दिया जाएगा, चाहत दे दी जाएगी, मोहब्बत दे दी जाएगी, इंतजार दिया जाएगा, उदास कोई होएगा आपके लिए। तो ये चीजें हैं।
अच्छा, मैं मैं सोच रही थी कि ब्रेक के बाद जो है वो मैं आपसे बात करूँगी देने में क्या चीज़ें शामिल हैं, लेकिन आपने उससे पहले थोड़ा सा जिक्र कर दिया है, लेकिन एक चीज़ और है जिसके बारे में मैं ज़रूर ब्रेक के बाद आपसे बात करूँगी। तो लेते हैं छोटी सी ब्रेक, मिलते हैं दोबारा। जी नाज़रीन, वेलकम बैक। और हम बात कर रहे हैं आज किस टॉपिक पर? हाँ जी बिल्कुल, देना और लेना। कलाम के ज़रिए सीख रहे हैं कि क्या है, कब और कैसे इस फ़र्ज़ को अदा करना चाहिए, या फिर ये खिदमत है। इस हवाले से हमारी बातचीत जारी है। आइए फिर कलाम की तरफ चलते हैं। बिशप साहब, बात हो रही थी लास्ट ये कि कितने किस्म का देना है, तो मेरे जहन में ये आ रहा था, जैसे आपने एक लंबी लिस्ट अभी गिनवाई ब्रेक से पहले, तो मेरे जहन में ये आ रहा था कि वक्त का देना भी देना है, या सबसे बड़ी देन एक्चुअली वक्त है। वक्त नहीं दे पाते हम खुदा को, लोगों को। इसके बारे में कलाम क्या कहता है, या फिर जो पैसा है, पैसे की सूरत में, तो तहाइफ की सूरत में, यानी सोना चांदी जेवर जो भी है, ये देना, तो इन दो, दोनों देने में क्या फ़र्क है?
बड़ा खूबसूरत सवाल है कि एक होता है देना ज़रूरत के तहत,
हम्म, बिल्कुल ठीक है,
एक होता है कि बस देना।
हम्म
अगर आप ज़रूरत के तहत देते हैं तो वो है फ़ायदामंद, लेकिन अगर आप सिर्फ देना है तो वो ज़ाया करने वाली बात है।
हम्म हम्म
इसलिए जो दना लोग हैं, अगर किसी के बेटी का, आपको भी पता है पंजाब में और आम लोग जब शादियों पे, तो वो फ़ोन करके या राब्ता करके पूछते हैं कि जी आप बेटी की शादी कर रहे हैं, आपने क्या कुछ ख़रीद लिया है, हम भी कुछ देना चाहते हैं, हमें बताएं कि क्या रह गया।
हम्म बिल्कुल सही।
ये ये है देना जो मदद के तौर पे है।
हम्म हम्म
एक देना है कि चलो जी दे दो, अगर उनके पास डबल भी है तो हमें क्या है।
हम्म
पंजाबी में जो कहते हैं ਮਗਰੋਂ ਲਾਹਣ ਵਾਲੀ ਗੱਲ, वो ये है।
हम्म हम्म
और जो सबसे कीमती चीज़ है वो है वक्त। अगर आप ज़रूरत के तहत कुछ देते हैं तो वो हमारी ज़रूरत है। ये एक बहुत बड़ी सपोर्ट है, मदद है।
फ़र्ज़ फ़र्ज़ समझ के अगर देते हैं।
नहीं, वो फ... अगर आप देते हैं, किसी को पानी की ज़रूरत है, आप उसको रोटी देते हो, तो ये तो कोई देना ना हुआ।
हम्म
किसी को पैसे की ज़रूरत है, उसने बस पे जाना है, वो बीमार है, अगर आप उसको किराया दे देते हैं तो वो ये तो उसकी वाकई ज़रूरत है। लेकिन अगर आप दूसरे तीसरे दिन उसको 20 या 50 यूरो देते हैं तो क्या फ़ायदा उसका। जो ज़रूरत के वक्त आप किसी के काम आते हैं, असल में बाइबल ये बताती है दिया करो, जिसका जिक्र ऐसे हुआ कि अगर तू किसी को देता है तो ढोल ना बजा।
हम्म सही। हाँ, फिर ये तरीका है कैसे देना चाहिए।
हाँ, और उसकी वजह यह, आजकल वो मैंने एक दिन Facebook पे एक तस्वीर देखी, एक सर्दी में कोई लड़का है, बड़ा बेचारा सुकड़ा पड़ा हुआ है, तो उसके ऊपर एक गर्म चादर दी है किसी ने, छह सात लोग उसके साथ चादर को हाथ लगा रहे हैं, जैसे वो बकरा जो है ना वो कुर्बानी के लिए जा रहा है।
क्या बात, क्या बात, क्या बात।
तो मैं नीचे किसी ने बड़ा खूबसूरत लिखा था,
तो और ही ये बन गया ना कि दो और तस्वीरें खिंचवाओ और फिर दो।
हाँ, तो मैं मैं देख रहा था कि ठंड ना ते बंदा नहीं मरना, पर ये शर्म ना मर जाएगा बेचारा।
सही गल है।
कि ये बात के बारे में कहा गया कि अगर दे रहे हो तो इस तरह ना करो।
और कलाम क्या कहता है, कैसे दो?
वो कहता है कि कोई शोर ना करो।
एक हाथ से अगर दे रहे तो दूसरे हाथ को भी पता ना चले।
असल में वो वो हकीकत में वो च, लोग कहते हैं चर्च में चंदा की बात है, वो चर्च के नहीं, मैं कहता हूं चर्च में ਕੰਨੋਂ ਫੜ ਕੇ ਨੋਟ ਦਿਆ ਕਰੋ ताकि ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਮੈਂ ਦੇ ਰਿਹਾ, तो ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਦਿਆ ਕਰੋ।
हम्म
मैं ये नहीं कि ऐसे इस चक्कर में कि हाँ दूसरे को पता ना चले, उसमें से निकलते क्या है, बीस सेंट पचास सेंट, और फिफ्टी सेंट, लेकिन अगर कोने से पकड़ के डालोगे ना तो पता चलेगा, क्योंकि ये यहूदियों में था, जिस वजह से वो बीबी डाल रही थी तो यस्सु देख रहे थे।
हम्म
उन्होंने देखा और उन्होंने कहा कि इसने सबसे ज्यादा डाला है, दो दमड़ियां।
हम्म
यस्सु ने को बीच में जाके उसके वो चेक नहीं किए थे क्योंकि वो इस तरह डाल रही थी। चर्च में डालो तो दिखाओ, लेकिन अगर आप किसी दोस्त को, किसी अजीज को, किसी जरूरतमंद को देते हो तो फिर ना दिखाओ, फिर वो जाने और आप जाने, बस। ये नहीं कि आके हाँ उसके ये नहीं था मैंने वो किया, वो उसका कोई अजर नहीं। लिखा है बाइबल में कि उसका अजर आप पा चुके। लेकिन अगर चर्च में, क्योंकि अगर हम इस तरफ चाहें देने के बारे में, तो एक है शुक्रगुजारी, एक है चंदा, एक है दायकी, एक है हदिया, एक है नजराना।
हम्म
हमें इसके बारे में जानना है कि मैं कर क्या रहा हूं। चंदा है जो चर्च में हम डालते हैं तो वो चंदा है चर्च के काम के लिए।
हम्म
दायकी है वो आपकी कमिटमेंट है जो खुदावंद के साथ आपने रखा अपनी कमाई का। और जो हदिया है वो है आप किसी काम का आपने किया, आप वहां पे बिल्डिंग में बैठे हो, आपने उसका किराया देना है, आपने गैस बिजली सारा इस्तेमाल है, वो हदिया है। लेकिन दायकी जो है वो किसी और काम में आ रही है। शुक्रगुजारियां कुछ और है और नजराना है जो आप पादरी को देते हैं। ये किसी वक्त हम इस पे बात करेंगे, लेकिन देने के तलक से सिर्फ इतना है कि जो कुछ आप दे रहे हैं किसी की शख्सी ज़रूरत के लिए, उसका बिल्कुल किसी को इल्म नहीं हो।
हम्म।
और अगर आप किसी को आ, वैसे कुछ हेल्प कर रहे हैं और दूसरों को बता रहे हैं तो मैं समझता हूं कि वो आप उसके साथ ज़्यादती कर रहे हैं।
चलिए, थैंक यू. लेकिन अभी हम थोड़ी सी बातचीत ज़रूर लेने के हवाले से भी करेंगे, क्योंकि देने पे तो काफ़ी लोग पहले भी बोल चुके हैं और शायद कई प्रोग्राम्स भी हुए होंगे, मुझे नहीं, मेरे इल्म में नहीं है, इसलिए हम लोगों ने ये टॉपिक चुना।
हम्म
लेकिन लेने के हवाले से बहुत कम मेरे ख्याल में टॉपिक्स, इस टॉपिक पे बात हुई है।
हम्म
तो लेने के हवाले से कलाम क्या सिखाता है हमें?
ए, अब फिर वही बात आ गई कि जब हम लेते हैं,
हम्म हम्म
कोई ऑफर करता है आपको, आपकी ज़रूरत है कि आप, मैं इसलिए आपको डायरेक्ट आपकी शख्सियत को इन्वॉल्व करता हूँ क्योंकि आप होस्ट।
हम्म हम्म
तो ये है कि अगर आपको चाहिए कि चावल चाहिए घर में पकाने के लिए, तो आप किसी के किसी दोस्त को कहती हैं कि मुझे चावल चाहिए, तो वो कहता है कि हाँ आप जाओ मेरे किचन में वो पड़ी हुई है चीज़, तो वह आप वहाँ से ले लो।
हम्म।
अब वहाँ पे लेने के लिए आपकी ज़रूरत क्या है?
हम्म।
आपको चाहिए चार कप या चार दो किलो चावल। अब आपने कहा कि बस उसने मुझे ऑफर कर दिया है, अब मैं तो इसका वो जो मटका है या कटौती जो है वो मैं काटूं इसमें से, ठीक है मैं तो आधा उठा के ले जाऊं,
हम्म। ले जाऊंगा। जब दे जो दिया उसने हमें फ्राई हाइट दे दिया है तो फिर <laughs> ये
लेकिन ये ये फ्राई हाइट की बात नहीं है, यही तो बात है कि यहाँ पे लेने में अगर कोई उसको इतनी क्या मैं कहूँ अब, तो ये तो बड़ी शर्म की बात है।
सही है, मतलब उसने बोला जाओ ले लो, उसने आप पे भरोसा कर दिया, अब आपकी मर्जी जितना मर्जी, जरूरत तो कहीं पीछे रह गई फिर।
हाँ, और जाओ ले लो तो हाँ, तो ये तो इसका मतलब है कि आप आज तो ले जाओ पर आइंदा के लिए आप दरवाज़ा बंद कर दोगे।
सही।
लेकिन अगर आपको दो कप की ज़रूरत है तो दो कप ही लोगे, तो आप जब जी चाहे फिर ले सकती।
हम्म। सही।
ये है लेने के तलक से।
हम्म।
या पैसे की बात है, हस्बैंड ने कह दिया वो मेरा पर्स पड़ा है तो आप उसमें से पैसे ले लो, पैसे ले लो, आपको चाहिए वहां पे पचास पचास के चार नोट है, पांच नोट है, आपको पचास चाहिए तो आपने पचास कहा था, बगैर दूसरे गिने आपको पचास उठाने हैं।
हम्म। हम्म।
आपको इन्वेस्टिगेशन नहीं, नैब वाले नहीं लग जाना उधर कि चेक करो कि और इसमें क्या पड़ा है, ये क्या पड़ा है, वो क्या पड़ा है। पचास है तो पचास लो तो बस ठीक है, खत्म।
सही।
तो ये इसका मतलब है लेना देने से ज्यादा केयरफुल होना है।
अब बड़ा ही सेंसिटिव एक सवाल मैं करने वाली बिशप साहब से, मुझे नहीं पता टाइम कितना रह गया, लेकिन देखते हैं किससे लेना चाहिए खुदा के अलावा।
कि
कलाम हमें क्या इजाज़त देता है किससे लेना चाहिए? क्योंकि हम अक्सर ये सोचे समझे बिना ये सिर्फ देखते हैं कि आ रहा है आने दो, उसकी कंडीशन क्या है, वो कैसे चल रहा है, इससे हमें कोई सरोकार नहीं है, क्योंकि हमारा इस वक्त मकसद लेना है।
आप बड़े साल शुरू होते ही आप बड़े मुश्किल मुश्किल सवाल कर रही हैं।
हाँ।
ये जो है ना किससे लेना है, <clears throat> ये चार कैटेगरीज हैं।
हम्म।
पहली चीज है बीवी के लिए शौहर और शौहर के लिए बीवी।
हम्म। ठीक है।
दूसरा है बच्चों के लिए पेरेंट्स और पेरेंट्स के लिए बच्चे।
सही।
तीसरा करीबी दोस्त और दोस्त के लिए आप और आपके लिए दोस्त। और चौथा आपकी गवर्नमेंट, आप किस हद तक गवर्नमेंट के साथ आपने अपना जो है राबता या अपना स्टेटस कायम रखा है।
हम्म।
अगर आप गवर्नमेंट से लेते रहते हैं तो आप ब्लैक लिस्ट हो जाते हैं। आप दोस्तों से मांगते रहते हैं, दोस्त मुंह नहीं लगाते। बच्चों को आप कहते रहते मैनू दे दे, बच्चों के भी अपने खर्चे हैं।
हम्म।
और अगर बच्चे हमेशा पेरेंट्स को मिसयूज करते हैं, मुझे मामा ये चाहिए, मुझे मामा ये चाहिए, एक वक्त तक पेरेंट्स देंगे लेकिन बाद में दरवाजे बंद हो जाएंगे।
मतलब कानून वही लागू होता है जो वो चावलों वाले पे आपसे, वही कि जितनी आपकी ज़रूरत है, अगर आप ज़रूरत से तजावुज़ करेंगे कहीं भी तो ज़िंदगी में खुदावंद ने कानून ऐसा बना दिया है कि छुपता कुछ नहीं है, छुपता कुछ नहीं है, सामने आता है।
इक्वल है चावलों वाले के, क्यों? क्योंकि ये ये यूनिवर्सल है। ये कुछ मैं कहता हूं वो कुछ कानून, जैसे मैंने शुरू में बात की, कुछ लाज हैं जो सिर्फ ईमानदारों के लिए हैं, कुछ हैं जो यूनिवर्सल हैं, हिंदू, सिख, मुसलमान, कोई भी हो।
हम्म, सही, सब में, हाँ बिल्कुल।
और अगर उसमें सबसे जुल्म की ये बात है कि आप लेते जा रहे हैं, हस्बैंड की बात है कि आप उसको ये मुझे देने, मुझे चाहिए, मुझे चाहिए, मुझे चाहिए, आप ज़रूरत को नहीं देख रहे, आप सिर्फ यह कि उससे निकालो जो निकलता है।
हम्म
बच्चे भी हैं, माँ से लेना है, ये लेना है, लेना है, लेना सिर्फ पैसे मामले, पैसे का मामला भी नहीं है, खिदमत की भी बात है।
हम्म,
पता है कि माँ बीमार है,
यस,
पता है कि माँ कमज़ोर है, पता है कि उसके ये ये इफेक्ट हैं, लेकिन वो बस ठीक है, माँ के माँ का ये कसूर है कि उसने मुझे जन्म क्यों दिया।
हम्म
अब रोटी भी वो पकाए, बर्तन भी वो साफ करे, कपड़े भी वो धोए, बिस्तर भी वो लगाए, हर एक के आने जाने की खबर भी वो रखे, क्योंकि वो माँ है। और कलाम में लिखा है ये जुल्म है, और ये इतना बड़ा जुल्म है कि जब खुदा की ज़ात एहसास कर ले इसका, तो उन बच्चों को, को वो बीमारियों में मुब्तला कर देता है।
हम्म
ताकि अगर तू अपाहज है, अगर तू बीमार है तो तू बीमार ही हो जा, ताकि तेरी तेरा राइट तो बने तेरी हेल्प करने का।
हम्म
तो इसलिए हमें हमेशा, और जो मांगने वाला है कि हाँ जी चलो ले लिया, उससे उठा लिया, उससे उठा लिया, एक दिन ऐसा आएगा कि खुदा उसको जो ब्लेसिंग के दरवाजे लॉक कर देगा, चल तू हुण मंग मंग के खा, तुझे तरीका आ गया लोगों को ठगने का, तुझे तरीका आ गया लोगों से मांगने का, तुझे खुद तो करना ही कुछ नहीं।
हम्म
जो लोग आउट केयरिंग पे, जो लोग किसी पे डिपेंड करते हैं, उनको आप वेले बैठे, फारग बैठे बंदे वो बीमार हैं, क्योंकि उनकी आदत में शामिल हो गया। और फिर खुदा ने ब्लेसिंग के दरवाजे बंद कर दिए। और अगर आप कुछ करना चाहते हैं तो खुदा आपके लिए हज़ारों दरवाजे खोलेगा। ये मैं आपको दाद देता हूँ, ये बड़ा ही अहम और ख़ास टॉपिक था।
बिल्कुल, बहुत ख़ास टॉपिक है क्योंकि गहमा गहमी का आलम है और हम सब इस दौड़ में दौड़ते जा रहे हैं और इस नाजुक से मसले पे गौर नहीं कर रहे, नहीं सोच रहे कि कैसे आ रहा है, हम कैसे ले रहे हैं।
इवन यहाँ तक कि हस्बैंड की भी बात है, हस्बैंड की भी बात है कि वो बेचारा सुबह उठता है और हाँ, और वो सुबह सिर्फ थोड़ा सा नाश्ता करता है, सारा दिन काम करता है, रात को फिर उसको कई फटीक है, वो लाना है, वो लाना है।
सबका हिसाब होना है, हर बात का हिसाब होना है। बिल्कुल तरस ही नहीं है, रहम ही नहीं है। हम्म
आप ये भी तो देखो, वो भी इंसान है, एहसास किधर गया है?
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
तो ये ये जुल्म है, ये जुल्म के ज़ुमरे में आता है।
बिल्कुल जी बिल्कुल। नाज़रीन, मुझे उम्मीद है कि आपको ये प्रोग्राम बहुत अच्छा लगा होगा और हम इसी तरह से इन टॉपिक्स को शामिल करते रहेंगे। लेकिन हम आपसे भी गुजारिश करते हैं कि अगर आपके पास कोई भी ऐसे टॉपिक्स हैं जिन पर आप बात करना चाहते हैं या कोई तफसील सुनना चाहते हैं, कलाम से कोई हवाला लेना चाहते हैं, तो आप हमसे ज़रूर राब्ता करें। और स्क्रीन पर आप देख सकते हैं कि हमारे राब्ता करने के ज़राए जो हैं वो नज़र आ रहे हैं। आप हमें ईमेल कर सकते हैं, आप हमें comment कर सकते हैं, आप हमें Facebook से राब्ता कर सकते हैं और इसके अलावा आप कॉल भी कर सकते हैं। Website पे हमारा नंबर भी मौजूद है, तो आप व्हाट्सएप पे भी हम हमसे राब्ता कर सकते हैं। बिशप साहब, बहुत बहुत शुक्रिया।
दोस्तों, अपना ख्याल रखें और हमें भी अपनी दुआओं में याद रखें। जीते रहें। जय मसीह की।
जी, अपना बहुत ख्याल रखें। मिलते हैं अगले प्रोग्राम में। खुदा हाफिज़।
Do not forget to like the video, subscribe BTL TV and press the bell icon to receive notifications.
Jesus is the light of the world. Jesus is the light of the world.